Beltron के बारे में विद्यार्थी को जानकारी मिला है, खास तौर पर शिक्षक अभ्यर्थी का, और उनका प्राण सूख गया है, संशय की स्थिति में चले गए हैं कि आखिरकार BPSC ऐसा क्यों की। इस पर भी चर्चा करेंगे और कल आंदोलन जो होने वाला है उस पर भी बातचीत करेंगे कि आखिरकार आंदोलन कितना सफल होगा, विद्यार्थी को उसमें किस किस तरीका से भाग लेना चाहिए और शिक्षकों को उसमें कैसे भाग लेना चाहिए, एक एक बातचीत पर बात करेंगे। बहुत सारे लोग ये भी आरोप लगाते हैं, आए दिन पेपर में भी देखिएगा आता है कि तीन पटना के ऐसे शिक्षक हैं, कोचिंग संस्थान है जिसकी नाम आता है लेकिन नाम बताया नहीं जाता है। उस पर भी Navin Sir से बात करें, कई सारे खुलासे होंगे। वीडियो को ध्यानपूर्वक देखिएगा और मेरा विनती होगा वैसे विद्यार्थी जो चाहते हैं कि One Candidate One लागू हो और सभी पूरे सीट पर रिजल्ट दिया जाए, हर एक कमी को दूर किया जाए इसमें, तो आप इस वीडियो को मैक्सिमम शेयर करें ताकि आपके आंदोलन होने से पहले आपकी बात मान ली जाए सरकार और आयोग के द्वारा। सर आपका स्वागत है एग्जाम सर सबसे बड़ा समस्या ये है, बारिश का मौसम है और कल बड़ा आंदोलन ठान दिया गया है और इस आंदोलन यदि यह सफल होता है, सरकार तक आवाज पहुंचती है, तो विद्यार्थी लगभग 25 से तीस हजार विद्यार्थी को फायदा होगा, 25 से तीस हजार परिवार को खुशी मिलेगी।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
सर
अ, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि अ, एक One Candidate One Result और वेरिफिकेशन प्रोसेस में बदलाव, ये दो ऐसे मुद्दे हैं जिनके कारण 25 से तीस हजार वैकेंसी जो वैकेंट रह जानी है, अगली वैकेंसी में ऐड होनी है, 25 से तीस हजार बच्चों का उद्धार हो जाना है, ये बात आप यूं समझिए।
जी, हम्म।
और जितनी भी बार आप मेरा इंटरव्यू लिए हैं या खुद हम वीडियो बनाए हैं, ये दो मुद्दे हमेशा रखते आ रहे हैं शुरू से।
हम्म। हम्म। हम्म।
TRE 3.0 एग्जाम हुआ, जस्ट उसके बाद से ही इस मुद्दे को हम प्रमुखता से रख रहे हैं कि ये दोनों प्रोसेस लागू होना ही चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप 50% वेटिंग का प्रावधान कीजिए, 50% वेटिंग का प्रावधान कीजिए और 11 12 से ऊपर से वेरिफिकेशन नीचे की तरफ लेकर आइए और जितने भी मल्टीपल कैंडिडेट बैठे हैं, एक से अधिक सीट पर कैंडिडेट बैठे हैं, एक जगह उनको कंफर्म सीट मिलता है तो उनके वैकेंट सीट का लाभ अन्य कैंडिडेट को मिलना ही चाहिए।
हम्म। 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 हम्म।
और वेरिफिकेशन जैसे ही आप ज्वाइनिंग के पहले डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन फाइनल राउंड में वेरिफिकेशन करने के बाद ही आप ज्वाइनिंग कराइए, ये नहीं कि ज्वाइनिंग करा देंगे उसके बाद हम वेरिफिकेशन कराएंगे।
हम्म। हम्म।
तो ये अगर ऐसा होता है तो लगता है कि कुछ न कुछ सोची समझी रणनीति के तहत ये काम हो रहा है, क्योंकि आप देख लीजिए कि दुनिया में कोई भी एग्जाम होता हो, ये कहीं का प्रोसेस नहीं है कि आपको ज्वाइनिंग कराने के बाद फाइनल वेरिफिकेशन करेंगे, क्योंकि इसका सीधा खामियाजा आप देख रहे हैं कि टीआरई वन में टोटल एक लाख सत्तर हजार पोस्ट था, फाइनल पंचानवे हजार के लगभग स्टूडेंट ज्वाइन किए।
हम्म। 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 हम्म।
टीआरई टू में एक लाख बीस हजार के लगभग वैकेंसी थी, लगभग चालीस हजार प्लस सीट खाली रह गई।
हम्म। हम्म।
आप बाद में जो वेरिफिकेशन कराते हैं और बिहार के अड़तीसों जिला में आप देखिएगा दो सौ से लेके पांच सौ सीट बाद में खाली हुआ है।
हम्म। हम्म।
अब गुना कर दीजिए अड़तीस गुना दो सौ, तीन सौ, पांच सौ को, कितना चौदह पंद्रह हजार सीट तो ऐसे ही हो गया।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं इस पंद्रह हजार सीट जो वैकेंट रह गया उसके जिम्मेवार कौन, बड़ा सा प्रश्न है, कोई जवाब नहीं है।
कोई जवाबदेही नहीं है।
और अब तो अभी तक OMR अपलोड हो जाना चाहिए था, अब तो सुन रहे हैं कल से कि ये Beltron को दे दिया गया है, जबकि Beltron पे पहले ही कितनी बार प्रश्न चिन्ह लगा है। तो सरकार तब आश्वस्त करे, Beltron को हम दे रहे हैं, हंड्रेड परसेंट गारंटी लेते हैं, कहीं भी गड़बड़ी नहीं होगी। तो
आखिरकार क्या परिस्थिति हुआ होगा? टीआरई वन का BPSC ने किया, टीआरई टू का भी किया, इस बार क्या दिक्कत हो गया? संख्या भी इस बार कम है, ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा संख्या है, क्या दिक्कत हुआ होगा?
अब तो जैसा कि हम लोग न्यूज़पेपर में पढ़ रहे हैं, उसमें कहा जा रहा है कि नहीं पांच लाख के लगभग अब OMR है, BPSC के बूते की बात नहीं है, यानी पहले से व्यवस्था नहीं करके रखे हैं, इसलिए सरकार की दूसरी एजेंसी Beltron को दी जा रही है।
हम्म। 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 हम्म।
तो आप दूसरी एजेंसी को दे तो रहे हैं, लेकिन इसके पहले जितनी भी बार आरोप लगी है, कई बार उस पर आरोप सिद्ध भी हुई है गड़बड़ी की, तो आप आश्वस्त तो कीजिए कि किसी तरह का गड़बड़ी नहीं हो पाएगा।
हम्म। हम्म।
यहाँ स्टूडेंट में सबसे ज्यादा एनॉयड अभी इसी चीज को लेकर के हैं।
जी।
One Candidate One Result तो है ही, वेरिफिकेशन प्रोसेस है ही, अब नया एक चीज जुट गया उसमें Beltron, इसको भी लेके तमाम छात्र आहत हैं।
हम्म। हम्म।
तो ये तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिनको लेकर के सजग रहने की जरूरत है। और कल यानी कि कल 12 बजे BPSC ऑफिस के सामने इस तरह का प्रदर्शन रखा गया है और साढ़े ग्यारह बजे पहुंचने के लिए बोला गया है।
जी। हम्म। हम्म। जी।
तो सबसे पहले तो इसके लिए मैं छात्र नेता दिलीप को ढेरों बधाई देना चाहता हूं कि आप छात्र हित में इतने बड़े कदम उठा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
और जैसा कि हम शुरू से कहते आ रहे हैं कि अगर आप आंदोलन करते हैं तो हमेशा साथ में सारे टीचर समूह हैं, हम तो सबसे आगे रहेंगे, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
हम्म। हम्म। जी।
कल हम वहां पहुंचेंगे भी, कल हम वहां पहुंचेंगे BPSC ऑफिस में, कहीं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
हम्म। जी।
लेकिन हम तमाम शिक्षकों से जो भी छात्रों को पढ़ाते हैं, खास करके शिक्षक अभ्यर्थी के लिए स्पेशल बैच आप चलाते हैं, तो आपका निश्चित रूप से ये कर्तव्य बनता है कि छात्र हित में जरूर आप आगे आए।
हम्म। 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 हम्म।
अगर संभव हो तो BPSC वहां भी सबको चलना चाहिए, तमाम छात्रों को लेकर चलना चाहिए और बहुत शांतिपूर्ण तरीके से, अहिंसात्मक तरीके से अपनी बातों को वहां पर रखने का प्रयास किया जाए।
हम्म। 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 हम्म।
अगर हमारे भीड़ को देखेंगे तो निश्चित रूप से सरकार भी एक बार सोचने को मजबूर होगी कि क्या वैसा मुद्दा है जिसको लेकर के इतने छा, सारे छात्र एक साथ गैदर हुए हैं,
हम्म। हम्म। छात्र और शिक्षक और छात्र नेता सभी लोग।
सभी एक साथ गैदर हुए हैं। तो इसे लेकर के हम तमाम शिक्षक, हमने तो अभी एक दूसरा वीडियो अपने चैनल पर भी बनाया था, उसमें हमने लगभग पंद्रह बीस कोचिंग का भी नाम लिया था कि उन तमाम शिक्षकों के से आग्रह किया था कि आप लोग छात्र हित में एक बार जरूर वीडियो बनाएं।
जी। जी। हम्म। हम्म।
इसके अलावे आप लोग मीडिया बंधु जितने भी हैं उनसे भी मेरा करबद्ध प्रार्थना है कि छात्र हित में इस मुद्दे को थोड़ा सा आज के लिए और कल कैसे मैक्सिमम भीड़ जुटे उसके लिए आप लोग भी प्रयासरत रह करके छात्रों को जरूर आप मदद करें।
सर भीड़ तो जुट जाएगी, बहुत सारे भीड़ में भी कुछ ऐसे व्यक्ति होते हैं वो ना चाहते हुए कुछ उग्र हो जाते हैं, बहुत सारे लोग इधर उधर करते, उन लोगों को आप क्या कहिएगा?
नहीं नहीं, उसमें उसमें उग्रता का कोई स्थान नहीं है।
हम्म।
तमाम छात्र ये बात आप समझ लें कि हिंसा का कहीं भी जगह नहीं है और हिंसा के बल पे कभी आप अपनी बात को नहीं मंगवा सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अहिंसात्मक तरीके से आप शुरू से देखते आ रहे हैं, आप पढ़े लिखे बच्चे हैं कि कितना उसका प्रभाव रहा है।
हम्म।
इसलिए अगर चाहते हैं कि आपका ये प्लानिंग सफल हो तो अहिंसा प्रायोरिटी में अहिंसा को रखना ही होगा और एकदम शांतिपूर्ण तरीके से अपनी बातों को वहां रखना होगा।
हम्म। हम्म।
आपके नेतृत्वकर्ता वहां पर बात रखेंगे, खाली आप वहां साथ में उपस्थित रहिए, बड़ी बात होगी।
सर एक समस्या होता है जब भी पेपर खोलिए या जब कोई एग्जाम बीतता है, जब ईओयू जांच करती है या सरकार की एजेंसी जब जांच करती है तो पेपर में दिया जाता है, बहुत सारे विद्यार्थी बहुत सारे लोग आरोप लगाते हैं कि तीन संस्थान कौन है, पांच संस्थान कौन है, वो संस्थान कौन है, शिक्षा माफिया भी संस्थान हो गई। सर इस पर आपका क्या विचार है?
नहीं, ये समझिए कि बहुत गलत बात है कि आप कोचिंग को शिक्षा माफिया बोलते हैं या टीचर को शिक्षा माफिया बोलते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये समझिए कि अपने आप में ये कितना खराब वर्ड है।
हम्म।
आप कुछ एक टीचर गलत हो सकते हैं, कुछ एक छात्र गलत हो सकते हैं, लेकिन इसको लेकर के आप पूरे छात्र समूह को, पूरा शिक्षक समूह को आप इस तरह का आरोप लगाएंगे तो मेरे ख्याल से ये आरोप पूरी तरीके से निराधार है।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन ये बात हम जरूर आपको बोलते हैं कि अगर इस तरह का कृत्य कोई भी संस्थान करती हो तो उस पर एकदम कठोर से कठोर कानून कानूनी कार्रवाई की जाए।
हम्म। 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 हम्म।
और सरकार से भी हम आग्रह करते हैं, करबद्ध प्रार्थना करते हैं कि आप जरूर उस तीनों का नाम उजागर कीजिए।
हम्म। हम्म।
सभी को जानने का हक है, चाहे कोई कोचिंग वाले हों या छात्र हों, सभी को ये जानने का हक है कि इस तरह के इस तरह के गलत कृत्य में कौन से कोचिंग संस्थान संलिप्त हैं।
हम्म। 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 हम्म।
इसको लेकर के सभी संस्थानों की बदनामी ये अच्छी बात नहीं है।
सर एक समस्या अब दिख रहा है, जैसे लग रहा था कि जिस तरीका से 24 घंटा में आंसर बुकलेट क्वेश्चन ये सब कुछ हो रहा था कि OMR भी आ जाएगा और रिजल्ट का भी कम डाउन शुरू हो जाएगा, रिजल्ट भी बहुत जल्द दे दिया जाएगा, जिस तरीका से फास्टेस्ट की बात किया जा रहा था कि फास्ट काम होगा, लेकिन अब जब से Beltron की बात की गई तो वहां भी समय लगेगा, पांच साढ़े पांच लाख विद्यार्थी का बात है। अब क्या उम्मीद है आपको, कितना विलंब और हो सकता है?
नहीं, आप आदत भी तो लगा दिए हैं। आप टीआरई वन में आप घर नहीं पहुंचते थे, पहले से आंसर किया जाता था, टीआरई टू में भी वो चीज हुआ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो तमाम छात्र इस बात की आशा तो रखते हैं कि जब टीआरई वन में इतना फास्ट हुआ, टू में फास्ट हुआ, तो अभी इतना क्यों विलंब हो रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये तो माननीय चेयरमैन BPSC को ये बात देखनी चाहिए कि इतना विलंब क्यों हो रहा है।
हम्म।
इसलिए शीघ्रता शीघ्र छात्रों, क्योंकि छात्रों के मन में बहुत तरह की बातें आती है।
जी।
आप देख रहे हैं डेटा लीक कर गया, अभी Beltron को दे दिया गया।
हम्म।
तो लगातार उस तरह की काम हो रही है कि जो कि छात्र नहीं चाहते हैं। तो स्वाभाविक रूप से प्रश्न चिन्ह तो लगेगा ही लगेगा। इसलिए जितनी जल्दी हो आप OMR को अपलोड कीजिए, जितनी जल्दी हो आंसर की आप जारी कीजिए, जितनी जल्दी हो रिजल्ट जारी कीजिए और इस प्रकरण को आप समाप्त कीजिए। और वेरिफिकेशन प्रोसेस और One Candidate One Result, ये मुख्य दो बातें हैं, इसको भी संज्ञान में लेकर के तब रिजल्ट जारी होना चाहिए।
सर BPSC में आप बता रहे हैं कि अभी तक कोई नहीं, BPSC अन्य एग्जाम का रिजल्ट जारी करती है तो उसमें भी वेरिफिकेशन जो होता है पहले ही हो जाता है, इवन बीएसएससी करता है तो उसमें भी पहले ही हो जाता है, उसके बाद फाइनल मेरिट लिस्ट आता है। लेकिन टीचर भर्ती में क्या जरूरत है, किस तरीका से फास्ट काम किया जाता है कि एक अनहोनी बार बार हो जाता
नहीं नहीं, ये तो BPSC को ये बात बताना है, शिक्षा विभाग को बताना है कि क्या खास इस भर्ती में है जो इसके लिए आप अलग प्रोसेस रखे हैं, क्या खास है इसके लिए आप अलग प्रोसेस रखे हैं।
है? हम्म, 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 हम्म।
नहीं तो दुनिया का हम बताएं ना कि कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं होता है जिसमें इस तरह का प्रोसेस अपनाया जाता है। ये तो आयोग को बताना है, शिक्षा विभाग बिहार सरकार को बताना है।
सर एक बार मैं BPSC ऑफिस कई बार ऐसे गया हूं, बार बार मैं यही पूछता हूं तो बहुत सारे वहां के अधिकारी लोगों का जवाब होता है। इवन जब अध्यक्ष हुआ करते थे अतुल सर, तो उन्होंने बताया था कि BPSC एक कंडक्टिंग बॉडी है, एग्जाम कंडक्ट कराती है, उसको जो जिम्मेवारी मिलता है, जो शिक्षा विभाग से आदेश आता है, जो बिहार सरकार आदेश करती है, उस पर मैं काम करता हूं, मेरे साथ क्या हो सकता है। सर वहां आंदोलन करने से, वहां बड़ा विद्यार्थी पहुंचने से क्या ये आवाज मुख्यमंत्री तक, ये शिक्षा विभाग तक, या सही है ये जगह?
नहीं, आप तो अहिंसात्मक रूप से अगर जहां गर्दनी बाग में धरना स्थल बना हुआ है वहां पर भी अगर धरना देते हैं तो वो बात भी मुख्यमंत्री तक पहुंचती है।
जी। जी। जी।
यहाँ तो BPSC, ये बात एकदम सही है कि BPSC कंडक्टिंग एजेंसी है, लेकिन आप भीड़ दिखा के दबाव तो बना ही सकते हैं इस तरह का कि निश्चित रूप से भीड़ जाएगा तो ये मीडिया में बातें चलेंगी और मीडिया में बातें चलेंगी और तो चूंकि जिस तरीके से सरकार अभी सजग है, हम तो माननीय मुख्यमंत्री जी का तहे दिल से शुक्रिया हम करते हैं, लगातार इस बात को बोलते हैं कि जब पूरे भारतवर्ष में अभी बेरोजगारी चरम पर है, कहीं भी इतनी वैकेंसियां नहीं दी जा रही है, राजनीतिक कारण हो या जो भी कारण हो, अगर बिहार में इतनी बड़ी वैकेंसी लगातार आ रही है तो अपने आप में ये प्रशंसा के योग्य है माननीय मुख्यमंत्री जी।
हम्म। जी। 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 हम्म। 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 जी। हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन साथ में माननीय मुख्यमंत्री जी को ये भी देखना है कि उन चीजों का भी ख्याल रखा जाए, उन छात्र हित में भी उन बातों का ख्याल रखा जाए जिससे पारदर्शिता मैक्सिमम दिखे बच्चों को, बच्चों के नजर में।
हम्म। हम्म।
आप इतना बड़ा काम कर रहे हैं तब भी अगर धरना पर बैठना पड़ रहा है तो ये कितनी कितना गलत बात है या कितना मतलब गड़बड़ बात है, ये आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं।
हम्म।
कितनी बड़ी वैकेंसियों को देख करके भी हम तमाम छात्रों को संतुष्ट नहीं कर पा रहे हैं, तो ये आ, कितनी बड़ी विडंबना है, आप ये बात आप समझ सकते हैं। इसे लेकर के हमको लगता है कि आ, अगर माननीय मुख्यमंत्री जी के समक्ष ये बात पहुंचती है तो छात्र हित में जरूर ये बदलाव वो करने का प्रयास करेंगे।
सर, कई एक बार देखा गया है जब छात्र आंदोलन करने जाते हैं, आंदोलन करने से पहले ही बात मान लिया जाता है। बहुत सारे मेरे द्वारा वीडियो बनाया जाता है, आपके साथ जब मैं वीडियो बनाता हूं वो BPSC ऑफिस पता ना पहुंचे पहुंचते उस पर नोटिस आ जाता है, उस पर तुरंत संज्ञान ले लिया जाता है। क्या इस बार भी उम्मीद किया जाए कि ये जो कल आंदोलन होने वाला है आज रात ही में बात मान लिया जाए, या अभी हम लोग वीडियो बना रहे हैं सरकार इस पर संज्ञान ले ले, कितना सही रहेगा?
नहीं नहीं, ये तो जैसे कि ये तो इस बात का सूचक है कि आपका वीडियो अधिकारी लोग भी देख रहे हैं या वैसे बॉडी देख रहे हैं जो कि इससे रिलेटेड डिसीजन मेकिंग बॉडी जिसको कह सकते हैं वो देख रहे हैं।
हम्म। जी।
ये तो अच्छी बात है, ये अच्छी पहल है कि आपकी बातें आ, मतलब जनता तक पहुंचने के पहले ही सरकार, मतलब आक्रोश बढ़ने के पहले ही सरकार इस बात को मान ले रही है और वो ऐसे ही कोई बात नहीं मान लेगी।
हम्म। हम्म।
उनको जब ये समझ में आता है कि छात्रों की वाजिब मांग है तो ये चीज इंप्लीमेंट करती है, तो कहीं ना कहीं हमको लगता है कि ये बेहतर पहल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर सरकार चाहे, तो अगर उनको ये लग रहा है कि कल इतनी बड़ी संख्या में छात्र जुटने वाले हैं, अगर उससे पहले अगर ये वाजिब मांग है छात्रों की मान लेते हैं, बिल्कुल आ, सरकार के लिए प्रशंसनीय कदम होगी ये, सब इसकी सराहना करेंगे।
हम्म। सर, एक एग्जाम BPSC TRE वन टू समाप्त हो चुका है, टीआरई थ्री का चल रहा है, लेकिन ये प्रत्येक एग्जाम का समस्या है, वो चाहे बीएसएससी इंटर लेवल हो, सीजीएल हो या कोई भी एग्जाम हो। बहुत सारे विद्यार्थी पटना में ही देखिएगा जितना संख्या है विद्यार्थी का, मान लीजिए दस दस लाख विद्यार्थी हैं यहाँ पे, पांच लाख से तो अधिक विद्यार्थी हैं, लॉज बहुत सारा है, लेकिन वहां पे सोए रहते हैं। वो सोचते हैं कि मेरे बदले कोई और जाएगा, मेरा काम हो जाएगा। उन अभ्यर्थी को क्या कहिएगा थोड़ा सा?
नहीं नहीं, ये बात बिल्कुल सही है। आप देखेंगे यूट्यूब पर लगातार कमेंट करेंगे, लेकिन जब जो आप स्थल स्थल फिक्स किए हैं, रेलवे के मामले में भी देखते थे, बिहार एसएससी के मामले में भी हजारों छात्र आवाज तो यूट्यूब पर कमेंट तो करते हैं, लेकिन वहां पहुंचते पहुंचते पता चलेगा बीस को पहुंचा, पच्चीस को पहुंचा।
हम्म। जी। हम्म। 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 जी।
तो इससे क्या होता है कि जो सामने वाले का भी मनोबल डाउन हो जाता है, क्यों दूसरी बार से हम वीडियो बनाएंगे, क्यों इससे रिलेटेड आप क्वेश्चन करिएगा।
हम्म। हम्म। जी। जी।
इसलिए तमाम छात्रों से मेरा आग्रह है कि 25 से तीस हजार छात्रों के भविष्य की बातें हैं, उतनी सीटें वैकेंट रह जानी है।
हम्म। हम्म।
अगर एक दिन आप अपना खर्च कर सकते हैं, दो घंटे अगर आप अपना खर्च कर सकते हैं, हो सकता है कि ये दो घंटा पच्चीस हजार छात्रों का भविष्य बदल दे।
जी। देख सकते हैं, यदि आप एग्जाम टूर पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस वीडियो को प्रयास कीजिए कि आपका डिमांड पूरा मान लिया जाए। मैं सबसे हाथ जोड़कर विनती करता हूं, अपने WhatsApp status, Facebook, Twitter, Insta सभी जगह शेयर करें ताकि सरकार तक, सक्षम अधिकारी तक और आयोग तक पहुंच जाए। सर, समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी, बहुत बहुत आभार आपका।